आप में से फ्रेंड्स ऐसी बहुत सी महिलाएं होंगी जिनके प्राइवेट पार्ट में बहुत ज़्यादा पेन होता है प्रेगनेंसी के समय। तो ये क्यों होता है, ये किस बात का संकेत होता है, कब जाके आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्या प्राइवेट पार्ट में दर्द होना प्रेगनेंसी के समय नॉर्मल है, सब कुछ इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे। तो आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आप सभी से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें, जिससे कि एक एक बात आपको अच्छे से समझ में आए और आप अपनी प्रेगनेंसी के टाइम पे समझ सकें कि क्या नॉर्मल है, क्या एबनॉर्मल है। ठीक है, तो सब कुछ क्लियर आपको समझ में आ जाएगा। तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें। और अगर आप पहली बार मुझसे मिल रहे हो, पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हो, तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें। इसी से आपको आने वाले वीडियो का पता चल पाएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए आज का video. So friends, normally pregnancy के टाइम पे जो प्राइवेट पार्ट में दर्द होता है वो सेकंड ट्राइमेस्टर से स्टार्ट हो जाता है। सेकंड ट्राइमेस्टर यानी कि फोर मंथ से ये दर्द महिलाओं में शुरू हो जाता है। कुछ महिलाओं को ये जो दर्द होता है वो थर्ड ट्राइमेस्टर से स्टार्ट होता है, जैसे कि सातवें महीने से स्टार्ट होता है। तो ये सभी महिलाओं में अलग-अलग हो सकता है, साथ में अलग-अलग प्रेगनेंसी में भी ये हो सकता है। किसी को फर्स्ट प्रेगनेंसी में नहीं हुआ तो सेकंड में हुआ, सेकंड में नहीं हुआ तो किसी को अगर थर्ड प्रेगनेंसी है तो उसमें होगा। तो इस तरीके से ये अलग-अलग महिलाओं में हो सकता है। तो फ्रेंड्स, पहले इसके हम जानते हैं रीज़न कि ये किन वजहों से होता है। तो पहला रीज़न तो इसका यही है, जैसे जैसे बेबी का डेवलपमेंट फास्ट होता है, बेबी का वजन बढ़ता है, तो यूटेरस का जो सारा प्रेशर है वो आपके प्राइवेट पार्ट पर भी पड़ने लगता है, जिस वजह से भी दर्द होता है। इसका सेकंड रीज़न है, प्रेगनेंसी के टाइम पे बहुत सारे हार्मोन चेंजेस होते हैं, कुछ बढ़ते हैं हार्मोन्स, कुछ घटते हैं, इस तरीके से सिलसिला चलता रहता है जब तक आप ब्रेस्ट फीडिंग कराते हो तब तक। तो फ्रेंड्स, इन्हीं हार्मोन चेंजेस की वजह से क्या होता है, आपके प्राइवेट पार्ट में ड्राइनेस आ जाती है, इस वजह से भी आपको प्राइवेट पार्ट में दर्द होने लगता है। साथ ही साथ प्रेगनेंसी के आठवें महीने के लास्ट में और नौवें महीने में जब आपका धीरे धीरे सर्विक्स खुलना शुरू होता है ना, तब भी ये दर्द आपको महसूस हो सकता है। साथ ही साथ अगर आपको प्राइवेट पार्ट में इन्फेक्शन है किसी भी तरीके का, आपको जैसे कि लाल लाल दाने हो गए हैं, चकत्ते हो गए, आप जब यूरिन पास करते हो तो आपको पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है, जलन होती है, प्राइवेट पार्ट के बाहरी हिस्से में भी दर्द होता है, तो ये इन्फेक्शन का लक्षण हो सकता है। ऐसे में आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। अब फ्रेंड, जो ये दर्द होता है ना प्राइवेट पार्ट में, वो आपको कभी-कभी जब आप तेजी से चलते हो तब दर्द महसूस हो सकता है, आप अचानक से करवट चेंज करते हो तब दर्द महसूस हो सकता है, आप उठते हो बैठते हो इस तरीके से भी आपको दर्द महसूस हो सकता है।
ये कैसा दर्द होता है कि एकदम करंट जैसा आपको महसूस होगा, एकदम झटका सा आपको फील होगा। कई बार जो ये दर्द होता है वो थोड़े टाइम के लिए होता है, लेकिन कई महिलाओं को जो ये दर्द होता है वो कंटिन्यू रहता है। अगर वो खड़ी होती हैं, थोड़ा भी अगर उकड़ू टाइप बैठती हैं तो ये दर्द कंटिन्यू रहता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इस तरीके का जो दर्द होता है वो प्रेगनेंसी में बिल्कुल नॉर्मल होता है, इसमें आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप कुछ टिप्स अपनाती हैं तो जो आपको ये दर्द हो रहा है उसमें आपको आराम मिलेगा और अपनी अच्छे तरीके से आप प्रेगनेंसी लाइफ को एंजॉय कर पाएंगे। तो अब जानते हैं आपको इस दर्द से बचने के लिए क्या-क्या करना है। तो फर्स्ट तो आपको जब भी आप बैठते हो तो अपने पैरों का लेवल आपको अप रखना है, मतलब पैरों के, जैसे कि आप पैरों को फैलाकर एक पिलो रख लीजिए तो पैरों का लेवल आपकी बॉडी से अप रहेगा, तो इस तरीके से आपको इस दर्द में आराम मिलेगा। साथ ही साथ सर्दियों का समय है, अगर आप हल्के गुनगुने पानी से नहाते हो तो, तो क्या होगा, आपकी जो मसल्स है उनमें रिलैक्स फील होगा, जिस वजह से इस दर्द में भी आपको रिलैक्स फील होगा। साथ ही साथ अगर आप प्रेगनेंसी के टाइम पे एक्टिव रहते हो, वॉकिंग करते हो, एक्सरसाइज वगैरह करते रहते हो, तो इससे भी ये दर्द कम होता है। तो अगर एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे हो, आपको कंफर्टेबल नहीं फील होता है, तो आप मॉर्निंग एंड इवनिंग में वॉकिंग जरूर कीजिएगा, thirty minute morning, thirty minute evening में। इसके बाद अगर बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ़ है तो आप प्रेगनेंसी सपोर्ट बेल्ट का यूज़ भी कर सकते हो। जो बेली सपोर्ट बेल्ट आते हैं ना, उनका आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि जो आपका बेली का प्रेशर होता है, मतलब कि जो आपकी यूटेरस का सारा प्रेशर होता है वो आपके निचले अंगों पर नहीं पड़ेगा, जिससे कि दर्द भी कम महसूस होगा। ये जो सपोर्ट बेल्ट होते हैं वो क्या करते हैं, आपके वैली के वेट को सपोर्ट दे देते हैं, जिस वजह से प्रेशर ज़्यादा नीचे नहीं पड़ता। तो आप वो भी ले सकते हो, ईजिली आपको ऑनलाइन साइट पर अवेलेबल हो जाएंगे। इसके बाद अगर आप चल रहे हो, जैसे वॉकिंग करते हो, तो ये धीरे धीरे चलना चाहिए, तेज़ चलते हो, स्पीड में चलते हो तो इससे फिर आपको ज़्यादा दर्द महसूस होगा। इसके साथ जैसे कि आप किचन में वर्क कर रहे हो, कुछ भी ज़्यादा टाइम तक खड़े रहते हो तो ये दर्द ज़्यादा महसूस हो सकता है आपको। इसलिए किचन में कोई भी काम कर रहे हो, आपको इससे थोड़ा सा टाइम मिल गया किचन में, तो आप एक चेयर रख लीजिए। तो अगर जैसे सब्जी वगैरह बना रहे हो तो कंटिन्यू खड़े होने की तो ज़रूरत है नहीं, तो आप थोड़ा सा चेयर पर बैठ जाइए, फिर चेक कर लीजिए। इस तरीके से रेस्ट ले लेके आपको किचन में वर्क करना चाहिए, ज़्यादा टाइम तक खड़े होना अवॉइड करना चाहिए, जिससे कि आपको इस दर्द में आराम मिलेगा। और जब करवट वगैरह आप चेंज करते हो तो आपको धीरे से करवट चेंज करनी चाहिए, जैसे कि करवट लिए हो तो पहले आप धीरे धीरे सीधे होइए, फिर उसके बाद धीरे से आप अपनी अगली करवट चेंज कीजिए, ठीक है, झटके से मत कीजिए। बस यही कुछ बातों का ध्यान रख के आप अपनी प्रेगनेंसी के टाइम पे प्राइवेट पार्ट के दर्द से बच सकते हो और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छा खासा एंजॉय कर सकते हो। मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आपने अगर अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए आने वाले और भी हेल्पफुल वीडियो के लिए। Bye bye, thank you so much.